ये हैं महब्बते में उसी शाम, आयज और भलाज एक साथ डिना कर रहे होते हैं जब ससाइटी के मेंटिनन्स की बाद छिर जाती है परमीट सब को बताता है कि उसने मिसिस भला को 30,000 रुपे दिये हैं तब रमन परमीट से कहता है कि अगर उसे इस घर में रहना है तो उसे 30,000 रुपे देने पड़ेंगे सिम्मी ये सुनकर खुश नहीं होती लेकिन इशदा और मिसिस भला उसको पट्टी बढ़ा कर समझाते हैं कि रवन ये सब करकी ये देखना चाहता है कि परमीट और शोक से पैसा मांगता है या खुद मेहनत करकी सिम्मी के लिए पैसा कमाता है